महाराष्ट्र में एक मिनी बस पर लुटेरों ने हमला कर दिया। गाड़ी रुकवाने के लिए उन्होंने ड्राइवर को गोली मार दी, लेकिन ड्राइवर ने हिम्मत दिखाई और बस को रोका नहीं। उसने 30 किलोमीटर तक बस दौड़ाई और बाद में एक पुलिस स्टेशन के पास जाकर रोकी। इस तरह ड्राइवर ने अपनी जान पर खेलकर बस में बैठे सभी यात्रियों को लूटपाट से बचा लिया। हालांकि लूट की इस घटना में तीन यात्री घायल हो गए। दरअसल नेशनल हाईवे सिक्स पर ड्राइवर और एक परिवार के सत्रह लोग एक मंदिर दर्शन के बाद अमरावती से नागपुर की ओर जा रहे थे। तभी कुछ लुटेरों ने हमला किया। वो बोलेरो कार में थे और जिस पर उत्तर प्रदेश का रजिस्ट्रेशन नंबर था। ड्राइवर खोमदेव ने बताया कि लुटेरों ने मिनी बस पर फायरिंग की, उन्हें रोकने की कोशिश की। खोमदेव ने कहा कि उनके हाथ में चोटें आईं, लेकिन उन्होंने मिनी बस नहीं रोकी और उसे लगभग 30 किलोमीटर दूर ले जाकर पुलिस स्टेशन तक ले गए। ड्राइवर ने बताया, मुझे कार का नंबर याद नहीं है, लेकिन यह यूपी रजिस्ट्रेशन नंबर था। मैंने उन्हें दो बार आगे बढ़ने की जगह दी, लेकिन वे आगे नहीं निकले। कुछ समय बाद उन्होंने मुझ पर गोली चला दी। पहली बार वे चूक गए, लेकिन दूसरी बार गोली मेरे हाथ में लगी। ये घटना नंदगांव पेठ के पास हुई थी। पुलिस को जांच में पता चला है कि इन्हीं लुटेरों ने पहले भी ऐसी एक घटना को अंजाम दिया था। उन्होंने एक ट्रक ड्राइवर को सुनसान जगह पर रोका, पेड़ से बांधा और उसका मोबाइल फोन और दस हजार रुपये लेकर फरार हो गए।